दोस्तों, एक और बहुत ही बेहतरीन shikshak Bharti की अपडेट के साथ मैं आपके बीच में आया हूँ। अब देख रहे हैं लगातार एक एक करके shikshak Bharti आ रही है, तो मैं पूरी जानकारी आपको हर दिन आपको जो भी आती जाएगी जब भी वीडियोस में देता करूँगा, तो आप लोग ज़रूर चेक करते रहिएगा। पूरी जानकारी दूंगा, ऐसा नहीं कि आधी आधी अधूरी आपको मतलब कि समझ में नहीं आएगा, ऐसा नहीं। तो ये देखिए भर्ती है, मैं पहले आपको वेबसाइट पे लिए चलता हूँ, ऑफिशियल जो वेबसाइट है ये देखिए, ये जो भर्ती आई है ये समग्र शिक्षा चंडीगढ़ से आई है, समझने की कोशिश करिएगा। ये वेबसाइट है S S A C S D dot N I C dot in, ये ऑफिशियल है। तो इसमें आप नीचे जाइएगा तो एक एडवर्टीज़मेंट है, है ना, होमी पेज पे रिक्रूटमेंट का एक सबसे ऊपर में देखिए ये वाला क्या है कि 8 सितंबर को आया है recruitment notice for the post of trained graduate teacher TGT under Samagra Shiksha. कौन एलिजिबल होंगे, क्या होंगे, क्या है, एटलीस्ट आप लोग को आइडिया भी मिलेगा बहुत लोगों को जो यहाँ पर देखेंगे। तो पहले देखिए ये क्या है, वही उसी पे लिंक पे क्लिक करने से ये PDF आपका ओपन होगा। तो ये देखिए, ये क्लियरली यहाँ पर नोटिस दिया गया है कि only online application will be accepted, सारी डिटेल इसमें है। तो 12 सितंबर से भर्ती शुरू हो रहा है और 3 अक्टूबर तक भर्ती का जो है एप्लीकेशन फॉर्म आप भर सकते हैं। फीस जो है 6 अक्टूबर तक दे सकते हैं, ठीक है। Candidate are required to log in to the website link, ये ठीक है, इस वेबसाइट लिंक पे सबमिट कर सकते हैं एप्लीकेशन, ठीक है ना। मैं ना जो एसएससी चंडीगढ़ वाला वेबसाइट है का लिंक है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि वहाँ से आप इस पर आ जाइए और फिर यहाँ से आपको ये भी मिल जाएगा, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके एप्लीकेशन कर सकते हैं, लेकिन पहले आप पूरा चीज़ देख लीजिए, क्या क्या एप्लीकेशन कौन कर सकते हैं, कैसे, या क्या क्या सीट है। तो पहली बात तो यहाँ पर देख लीजिए कि जो जो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर का है ये that will be on contractual basis, ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे होगा और फिक्स्ड आपको यहाँ पर पेमेंट होगा पैंतीस हज़ार चार सौ रुपया, है ना, और ये टाइम टू टाइम रिवाइज होगा, ठीक है। और टोटल 90 पोस्ट यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, इसके लिए भर्ती होगी। क्या सब है देख लीजिए। टीजीटी इंग्लिश, इसके लिए आपको ये टोटल लिस्ट दिया हुआ है, एक बार मैं ऊपर का कॉलम निकाल देता हूँ ताकि आपको आसानी होगी। TGT English, Hindi, Punjabi, math, science, non medical, science medical, TGT social studies. बाकी आप देख सकते हैं, वीडियो को रोक के उसका टोटल देख सकते हैं किसके लिए कितना पोस्ट है। तो ये टोटल आपका 90 यहाँ पे हो गया। बाद में आप एडवर्टीजमेंट, एडवर्टीजमेंट भी देख लीजिएगा, बाकी मैं आपको डिटेल बेसिक बता दे रहा हूँ। ये हो गया। इसके बाद जो यहाँ पर है एसेंशियल क्वालिफिकेशन में उसमें देखिए क्या कह रहा है। उसमें कह रहा है कि आप ग्रेजुएट होंगे, है ना, किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और विद रिलेवेंट सब्जेक्ट, मतलब जिस सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं कम से कम पचास प्रतिशत मार्क्स। दूसरा, आपको चाहिए कि आप बीएड किए हुए हैं, है ना, किसी रिलेवेंट टीचिंग सब्जेक्ट से, और आ, मतलब रिलेवेंट मतलब जो आप भर रहे हैं उसी से रिलेटेड आपका बीएड का सब्जेक्ट होना चाहिए, मतलब एसएसटी या साइंस जिस भी में भी आप भरेंगे वो कोई भी एनसीटी अप्रूव्ड रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना चाहिए फिफ्टी परसेंट से। CTET पेपर टू आपका पास होना चाहिए। ये तीन चीज़, ग्रेजुएट हैं, बीएड है, प्लस CTET पेपर टू है, तो आपका हो जाएगा। और एक और ऑप्शन है, कॉम्बिनेशन है कि चार साल का जो इंटीग्रेटेड किए हुए हैं बीए बीएड या बीएससी बीएड, उसमें फिफ्टी परसेंट हो और CTET पेपर टू, तो आप समझ ही गए होंगे दोनों एक ही बात है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन देख लीजिए, जो टीजीटी साइंस है नॉन मेडिकल के लिए, उसके लिए यहाँ पर आप कुछ इस प्रकार से है, देख लीजिएगा वीडियो पॉज करके। टीजीटी साइंस मेडिकल के लिए कुछ ये कॉम्बिनेशन है, मैथमेटिक्स के लिए ये कॉम्बिनेशन है, और टीजीटी सोशल साइंस के लिए कुछ इस प्रकार से। ऊपर का कॉलम में आप देख लीजिए, ये रिलेवेंट सब्जेक्ट graduation का है, बीएड का है, और ये आपका बीएससी बीएड का है। तो ज़्यादातर लोग तो मुझे लगता है कि graduation और प्लस बीएड ही होंगे। तो अब देखिए, जैसे कि अब सोशल साइंस में ये सब लोग जो हैं ये इसके कैटेगरी में आएंगे graduation में, और बीएड आपका सोशल साइंस होना चाहिए, यहाँ पे ये है। और टीजीटी इंग्लिश में इंग्लिश, और उसके बाद हिंदी में हिंदी, फिर इधर पंजाबी, इधर भी वही। तो ये बात हो गया। अब उसके बाद आगे देखिएगा, आगे और सिलेक्शन क्राइटेरिया जो है 150 नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा, दो पार्ट में एग्ज़ाम होगा, है ना। पहला पार्ट जो होगा वो आपका 50 नंबर का होगा, यहाँ पे देख लीजिए 50 नंबर का पहला शिफ्ट, 100 नंबर का दूसरा शिफ्ट। ये भी आपको अंदाज़ा लग जाएगा, देख लीजिए। पहला शिफ्ट जो होगा 50 नंबर का, उसमें आपको general awareness, ICT, teaching aptitude, pedagogy, English, Hindi language जो भी आपका है उस पर क्वेश्चन आएगा। और उसके बाद आपका जो है इंग्लिश पाँच, हिंदी पाँच और पंजाबी के चार क्वेश्चन इसमें लिखा हुआ है। पार्ट बी में आपका जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक है उस पर हंड्रेड क्वेश्चन होगा। तो ये चीज़ है, फोर्टी परसेंट आपको पास होना अनिवार्य है, जीरो पॉइंट टू फाइव आपका one by four negative marking रहेगा। तो ये सब इसका मेन बात है। और सिलेक्शन प्रोसीजर वही रिटन एग्जाम के बेसिस पे हो जाएगा और फिर उसी के बेसिस पर मेरिट बनेगा। 21 से 27 एज लिमिट दिया हुआ है एक जनवरी 2022 को। बाकी आपको यहाँ पे लिंक है ही, इस लिंक पे जाइए और एप्लीकेशन फॉर्म भरिए, जो भी पूरा डिटेल है उसके साथ, और आपका पूरा डिटेल, आपको जो भी फ़ोटो है या डिटेल है वो सब कुछ आप भरिए और बाकी डिटेल इसमें आप देख लीजिएगा। ठीक है, एप्लीकेशन का पूरा डेट वेट भी आप यहाँ पे पॉज करके देख सकते हैं।
Online filling and submission date जो है 12 सितंबर से 9 एम से स्टार्ट, लास्ट क्लोजिंग 3 अक्टूबर 5 PM, last date of deposit application fee 6 अक्टूबर, फी कंफर्मेशन लिस्ट जो है within the schedule date वो 14 अक्टूबर है। Schedule of the written test to be notified uploaded by, मतलब रिटन टेस्ट जो शेड्यूल आपका निकलेगा वो 26 अक्टूबर तक निकल जाएगा। छब्बीस अक्टूबर को नहीं है, मतलब 26 अक्टूबर तक आपको बता दिया जाएगा। ये चीज़ हो गया। और बाकी आपका बेसिक डिटेल्स है जो आप जाके देख लीजिएगा। मैं अभी क्या करूँगा, इस वीडियो में नीचे डिस्क्रिप्शन में ये वाला जो है ना, ये वाला लिंक ये डाल दूंगा, ताकि आप यहाँ से जाके इस, इस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट जाके जो है, नहीं तो मैं यही वाला इस पर क्लिक करने के बाद लिंक आता है ना, हाँ ये वाला मैं लिंक डाल दूंगा ताकि डायरेक्ट आप यहाँ पे चल जाइएगा और यहाँ से आप ये देखिए डिटेल एडवर्टाइजमेंट निकाल लीजिएगा। ठीक है, thank you very much, bye bye, जय हिंद।